नमस्कार दोस्तों, Aao Sikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जेन्ट्स sweater में कंधे के फंदे उठाएंगे और उसमें doubleborder बनाएंगे। देखिए यहाँ मैंने इस साइड बनाया हुआ है, ऐसे ही हमें सेम इस साइड भी बनाना होगा। तो दोनों कंधे पे हम सेम फंदे उठाते हैं और एक जैसी बुनाई करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने जहाँ से फंदे घटाए हैं यहाँ से लेके और दोनों पार्ट्स की सिलाई के पास यहाँ तक हम मैंने 69 फंदे उठाए हैं और इतने ही बैक साइड में भी फंदे उठाए गए हैं, यानी इधर भी 69 फंदे, टोटल हो गया है 138 फंदे। तो ऐसे ही हम इस साइड भी फंदे उठाएंगे। तो फंदे हम सीधी साइड से उठाते हैं। कंधे पे मैंने 5, 3, 2 और 1 करके फंदे घटाए हैं, 11 फंदे यहाँ घटाए हैं। उसके बाद सीधी बुनाई की है, इसके ऊपर फंदे नहीं घटाए गए हैं। तो हम 10 नंबर की सिलाई लेंगे क्योंकि सारे बार्डर मैंने 10 नंबर की सिलाई से ही बनाए हैं और सीधी तरफ से फंदे उठाना शुरू करेंगे। ऐसे पास पास हम सिलाई फंदे उठाना शुरू करेंगे। कंधे के फंदे, कंधे का बार्डर हम दो सिलाई पे ही बनाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, 69 फंदे इस साइड में उठे हैं, तो इतने ही फंदे हम इस साइड भी उठा लेंगे। ऐसे ही पास पास उठाते हुए 69 फंदे हम उठाएंगे। तो सारे फंदे उठा के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस साइड भी मैंने 69 फंदे उठा लिए, तो टोटल फंदे हो गए 138। और अब हम इसे बुनना शुरू करेंगे। तो ये रॉन्ग साइड है और बार्डर का पहला लाइन, पहला फंदा उल्टा बुन लेंगे और नेक्स्ट फंदा सीधा, फिर अगला उल्टा, और नेक्स्ट सीधा। तो सिंगल रिब में एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा बुनते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। तो पूरी लाइन कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सिंगल रिब में बुनते हुए मैंने पहली लाइन कंप्लीट कर लिया है और अब ये बार्डर का दूसरा लाइन है। तो पहला फंदा ये देखिए उल्टा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे या स्लिप कर लेंगे। अगला फंदा सीधा है, इसे सीधा बुनेंगे। नेक्स्ट फंदा उल्टा है, इसे उल्टा बुनेंगे। अगला फंदा सीधा है, इसे सीधा बुनेंगे। तो सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा बुनते हुए हम ये देखिए हमारा दूसरा लाइन है और हम इस तरह कुल नौ लाइन कंप्लीट करेंगे। तो नौ लाइन कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा नाइन रोज़ कंप्लीट हो गया है और ये टेंथ रोज़ है। तो अब इसमें हम थोड़ा सा चेंज करेंगे। तो अब हम उल्टे वाले फंदे स्लिप कर लेंगे और सीधे वाले सभी फंदे सीधा बुनते जाएंगे। तो सीधा बुन लिया, उन अपनी ओर किया, अगला फंदा उल्टा है उसे स्लिप किया, उन दूसरी ओर किया, अगला फंदा सीधा, उन अपनी ओर किया, अगला फंदा उल्टा है उसे स्लिप किया, उन दूसरी ओर किया और अगला फंदा सीधा है उसे सीधा बुन लिया। तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। सीधे फंदे को सीधा बुनते हुए और उल्टे फंदे को स्लिप करते हुए टेंथ रो कंप्लीट हो गया है। अब ये हमारा एलेवेंथ रो है और रॉन्ग साइड, तो इसमें हम देखिए जिस फंदे को बुने थे यानी उल्टे वाले फंदे को हमें वापस उल्टा बुनना है और उन दूसरी ओर करना है और ये फंदा हमने स्लिप किया था तो इसे वापस स्लिप कर देंगे। देखिए इधर से हमने इस सीधे वाले फंदे को बुना था तो रॉन्ग साइड से ये उल्टा हो जाएगा, तो इस उल्टे वाले फंदे को बुन लेंगे। और देखिए उल्टे फंदे को स्लिप किया था तो इधर हमारा रॉन्ग साइड से ये सीधा हो जाएगा, तो सीधे सीधे वाले रॉन्ग साइड से सभी सीधे फंदे को स्लिप कर लेंगे और उल्टे फंदे को उल्टा बुन लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे, सीधे वाले फंदे को स्लिप कर लेंगे, उन अपनी ओर करेंगे और उल्टे फंदे को उल्टा बुन लेंगे।
तो इसी तरह करते हुए हम एलेवेंथ रो कंप्लीट कर लेंगे। अब design का बारहवां लाइन और सामने से, तो बारहवां लाइन हम दसवें लाइन की तरह ही बनाएंगे, यानी उल्टे फंदे को हम वापस स्लिप कर लेंगे और सीधे वाले फंदे को बुन लेंगे। उन अपनी ओर करेंगे, उल्टे वाले फंदे को स्लिप किया, उन दूसरी ओर किया और सीधे वाले फंदे को सीधा बुन लिया। यानी दोनों साइड से हम बस इसी फंदे को बुन रहे हैं। देखिए ये कैसे हो रहा है, दोनों साइड से बुनने से ये देखिए ये ऐसे हो रहा है। तो उल्टे वाले फंदे को हम स्लिप करते जा रहे हैं और सीधे वाले फंदे को सीधा बुनते जा रहे हैं। तो लाइन पूरा करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने बारहवां लाइन भी कंप्लीट कर लिया और ये देखिए ये ऐसे बन के आया है, थोड़ा सा ये उभार आ गया है क्योंकि हमने दोनों साइड से इसी फंदे को बुना है, सामने से सीधा और पीछे से उल्टा, और दूसरे वाले फंदे को दोनों साइड से हमने स्लिप किया है, इसलिए इसमें ऐसे उभार आ गया है। तो अब ये तेरहवां लाइन है और अब हम इसे सुई से बाइंड ऑफ करेंगे। तो हम थोड़ा सा लंबा थ्रेड लेंगे, काटेंगे, क्योंकि सिलाई में आ, ये थ्रेड छोटा नहीं पड़ना चाहिए और वरना गांठ पड़ जाएगी और वो देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो हम थोड़ा सा लंबा थ्रेड काटेंगे और, और धागा सुई में डाल लेंगे और अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो ये देखिए पहला फंदा उल्टा है, तो पहले फंदे में ऐसे हम सुई डालेंगे, खींच लेंगे और अब देखिए ये हमारा सीधा फंदा है, तो इसमें हम ऐसे आ, उल्टे फंदे की तरह सुई डालेंगे, इसको भी हम नीचे ऐसे गिरा देंगे। अब हम जो ये उल्टा फंदा है इसमें ऐसे ऊपर से सुई डालेंगे, हम सुई को उल्टा कर लेते हैं, ऐसे ऊपर से डालेंगे और जो ये सुई में लगा हुआ है इसमें ऐसे इसी के डायरेक्शन में, देखिए ये सिलाई के ही डायरेक्शन में ऐसे डालेंगे। अब इसको गिरा देंगे और धागे को खींच लेंगे। अब देखिए ये हमने ये सीधा वाला फंदा है जिसमें हमने पिछली बार डाला था, तो इसमें हम ऐसे ऊपर से डालेंगे और जो सिलाई में लगा हुआ है उसमें ऐसे अंदर से ऐसे उल्टे की तरह।
गिरा लेंगे, धागे को खींचेंगे। अब देखिए, अब ये उल्टा वाला फंदा जिसमें हमने एक बार आ, सिल लिया है, इसी में वापस ऐसे सुई डालेंगे और जो ये उल्टा फंदा सिलाई में लगा हुआ है इसमें हम इस साइड से डालेंगे। देखिए पीछे से ऐसे डालेंगे, ऐसे। अब इसको गिरा देंगे और धागे को खींच लेंगे। ये सीधे फंदे में इसमें हमने एक बार सिल लिया है तो इसी में ऐसे ऊपर से डालेंगे और जो सिलाई में लगा हुआ है उसमें ऐसे अंदर से, ये देखिए इसमें ऐसे ऊपर से डाला और जो सिलाई में लगा हुआ है उसमें ये सिलाई के अपोजिट डायरेक्शन में ऐसे डालेंगे। इसे गिरा लेंगे, धागे को खींच लेंगे। फिर से देखिए जिसमें हमने ये उल्टा फंदा है इस इस साइड से दूसरी साइड से देखिए ये उल्टा फंदा है, इसमें हमने एक बार सिल लिया है तो इसी में हम वापस सुई डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बुने हुए उल्टे फंदे में ऐसे ऊपर से डालेंगे और सिलाई में जो लगा हुआ फंदा है उसमें सिलाई के डायरेक्शन में देखिए ये फंदे के पीछे से ऐसे डालेंगे, गिरा देंगे, थ्रेड को खींचेंगे। देखिए ये फंदा हमने देखिए इसमें एक धागा आया है तो एक बार इसमें सिलाई कर लिया है, वापस इसी में हम डालेंगे और सिलाई में लगे हुए ये सीधे फंदे में इसमें सिलाई के अपोजिट डायरेक्शन में ऐसे डालेंगे, जैसे हम उल्टा बुनते हैं वैसे डालेंगे। अब फंदे को गिरा लेंगे, धागे को खींच लेंगे। अब देखिए ये इधर से ये उल्टा वाला फंदा इसमें ऐसे ऊपर से डालेंगे और जो सुई में लगा हुआ फंदा है उसमें हम देखिए फंदे के पीछे से ऐसे डालेंगे, इसको गिरा देंगे और धागे को खींच लेंगे। बुने हुए सीधे फंदे में ऐसे ऊपर से और सिलाई में जो फंदा लगा है उसमें ऐसे सिलाई के विपरीत दिशा में और बुने हुए उल्टे फंदे में ऐसे ऊपर से और सिलाई के ही दिशा में ऐसे सुई हमारा निकलना चाहिए। ये सुई सिलाई के दिशा में ही निकलना चाहिए। तो ऐसे ही करते हुए हम सभी फंदे बुन लेंगे। देखिए हम हमारा ये बाइंड ऑफ होना शुरू हो गया है।
तो देखिए फ्रेंड्स, सभी फंदे ये बाइंड ऑफ हो गए हैं और अब हमें दोनों ऐसे साइड्स को मिला के सिलना होगा। देखिए हमारे ये, देखिए हमारी आस्तीन ये बनके तैयार हो गई है। अब हमें इसकी ऐसे सिलाई करनी है। तो ये थ्रेड बचा हुआ है, इसी से हम इसकी सिलाई कर देंगे। ऐसे दोनों सिरे को पकड़ेंगे और यहाँ पे एक दो बार थोड़ा मजबूत कर देंगे। उसके बाद जैसे भी हम सिलाई करते हैं वैसे हम इसकी सिलाई करना शुरू कर देंगे। ऐसे ही हम देखिए जितने ये एज दिखाई दे रहे हैं इसमें ऐसे सुई डालेंगे और सिलते चले जाएंगे। तो सारी सिलाई कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, sweater बनके तैयार है।